C I E T N C E R T द्वारा प्रस्तुत है।
अध्याय तीन, Apvaah. इस अध्याय में कुल दस पृष्ठ हैं। ये अध्याय पृष्ठ संख्या 18 से शुरू होकर 27 पर समाप्त होता है। अध्याय तीन, Apvaah, पृष्ठ संख्या 18। Apvaah शब्द एक क्षेत्र के नदी तंत्र की व्याख्या करता है। इसके बारे में आप Bharat के भौतिक मानचित्र से जान सकते हैं। आप पाएँगे कि विभिन्न दिशाओं से छोटी-छोटी धाराएँ आकर एक साथ मिल जाती हैं तथा एक मुख्य नदी का निर्माण करती हैं। अंततः इनका निकास किसी बड़े जलाशय जैसे किसी झील या समुद्र या महासागर में होता है। एक नदी तंत्र द्वारा जिस क्षेत्र का जल प्रवाहित होता है उसे एक Apvaah द्रोणी कहते हैं। मानचित्र से ये पता चलता है कि कोई भी ऊँचा क्षेत्र जैसे पर्वत या उच्च भूमि दो पड़ोसी Apvaah द्रोणियों को एक दूसरे से अलग करती है। इस प्रकार की उच्च भूमि को जल विभाजक कहते हैं। चित्र संख्या 3.1 इसमें जल विभाजक को दिखाया गया है। इसमें धारा ए और धारा बी हैं, जिसे जल विभाजक दो हिस्सों में बांट रहा है। जल विभाजक का अर्थ है कोई उच्च भूमि या पर्वत। क्या आप जानते हैं विश्व की सबसे बड़ी Apvaah द्रोणी अमेज़न नदी की है? ज्ञात कीजिए Bharat में किस नदी की Apvaah द्रोणी सबसे बड़ी है? Bharat में Apvaah तंत्र। Bharat के Apvaah तंत्र का नियंत्रण मुख्यतः भौगोलिक आकृतियों के द्वारा होता है। इस आधार पर भारतीय नदियों को दो मुख्य वर्गों में विभाजित किया गया है, हिमालय की नदियाँ तथा प्रायद्वीपीय नदियाँ। Bharat के दो मुख्य भौगोलिक क्षेत्रों से उत्पन्न होने के कारण हिमालय तथा प्रायद्वीपीय नदियाँ एक दूसरे से भिन्न हैं। हिमालय की अधिकतर नदियाँ बारहमासी नदियाँ होती हैं। इनमें वर्ष भर पानी रहता है क्योंकि इन्हें वर्षा के जल के अतिरिक्त ऊँचे पर्वतों से पिघलने वाले हिम द्वारा भी जल प्राप्त होता है। हिमालय की दो मुख्य नदियाँ सिंधु तथा ब्रह्मपुत्र इस पर्वतीय श्रृंखला के उत्तरी भाग से निकलती हैं। इन नदियों ने पर्वतों को काटकर गॉर्जों का निर्माण किया है। चित्र संख्या 3.2 में गॉर्ज को दर्शाया गया है। हिमालय की नदियाँ अपने उत्पत्ति के स्थान से लेकर समुद्र के लंबे रास्ते को तय करती हैं। पृष्ठ संख्या 19।
ये अपने मार्ग के ऊपरी भागों में तीव्र अपरदन क्रिया करती हैं तथा अपने साथ भारी मात्रा में सिल्ट एवं बालू का संवहन करती हैं। मध्य एवं निचले भागों में ये नदियाँ विसर्प, गोखुर झील तथा अपने बाढ़ वाले मैदानों में बहुत सी अन्य निक्षेपण आकृतियों का निर्माण करती हैं। ये पूर्ण विकसित डेल्टाओं का भी निर्माण करती हैं। चित्र संख्या 3.3 में नदी की विभिन्न अवस्थाओं को दिखाया गया है। ऊपरी भाग में नदी का स्रोत, मध्य भाग में विसर्प और गोखुर झील, जबकि निचले भाग में डेल्टा की आकृतियाँ होती हैं। अधिकतर प्रायद्वीपीय नदियाँ मौसमी होती हैं, क्योंकि इनका प्रवाह वर्षा पर निर्भर करता है। शुष्क मौसम में बड़ी नदियों का जल भी घटकर छोटी-छोटी धाराओं में बहने लगता है। हिमालय की नदियों की तुलना में प्रायद्वीपीय नदियों की लंबाई कम तथा छिछली है। फिर भी इनमें से कुछ केंद्रीय उच्च भूमि से निकलती हैं तथा पश्चिम की तरफ़ बहती हैं। क्या आप इस प्रकार की दो बड़ी नदियों को पहचान सकते हैं? प्रायद्वीपीय Bharat की अधिकतर नदियाँ पश्चिमी घाट से निकलती हैं तथा बंगाल की खाड़ी की तरफ़ बहती हैं। Apvaah प्रतिरूप। एक Apvaah प्रतिरूप में धाराएँ एक निश्चित प्रतिरूप का निर्माण करती हैं, जो कि उस क्षेत्र की भूमि की ढाल, जलवायु संबंधी अवस्थाओं तथा अधस्थल शैल संरचना पर आधारित है। यह द्रुमाकृतिक, जालीनुमा, आयताकार तथा अरीय Apvaah प्रतिरूप है। द्रुमाकृतिक प्रतिरूप तब बनता है जब धाराएँ उस स्थान के भूस्थल की ढाल के अनुसार बहती हैं। इस प्रतिरूप में मुख्य धारा तथा उसकी सहायक नदियाँ एक वृक्ष की शाखाओं की भांति प्रतीत होती हैं। जब सहायक नदियाँ मुख्य नदी से समकोण पर मिलती हैं, तब जालीनुमा प्रतिरूप का निर्माण करती हैं। जालीनुमा प्रतिरूप वहाँ विकसित करता है जहाँ कठोर और मुलायम चट्टानें समानांतर पाई जाती हैं। आयताकार Apvaah प्रतिरूप प्रबल संधित शैलीय भूभाग पर विकसित करता है। अरीय प्रतिरूप तब विकसित होता है जब केंद्रीय शिखर या गुंबद जैसी संरचना धाराएँ विभिन्न दिशाओं में प्रवाहित होती हैं। विभिन्न प्रकार के Apvaah प्रतिरूप का संयोजन एक ही Apvaah द्रोणी में भी पाया जा सकता है। यहाँ पर चार चित्रों को दर्शाया गया है, जिसमें पहले में द्रुमाकृतिक Apvaah, दूसरे में जालीनुमा Apvaah, तीसरे में आयताकार Apvaah, जबकि चौथे में अरीय Apvaah को दिखाया गया है। पृष्ठ संख्या 20।
इसमें Bharat में बहने वाली मुख्य नदियों और झीलों के बारे में बताया गया है। उत्तर Bharat की कुछ मुख्य नदियों में सिंधु, व्यास, गंगा, शारदा और यमुना नदी इस नक्शे में दिखाई गई हैं। उत्तर Bharat की मुख्य झील वुलर झील है, जो जम्मू कश्मीर राज्य में बहती है। मध्य Bharat में चंबल, बेतवा, घाघरा, गंगा, यमुना, सोन, गंडक, कोसी, नर्मदा, तापी को दर्शाया गया है। यहाँ राणा प्रताप सागर और सांभर झील राजस्थान में है, जबकि गोविंद वल्लभ पंत सागर उत्तर प्रदेश में है। दक्षिण Bharat की कुछ मुख्य नदियों में गोदावरी, कृष्णा, तुंगभद्रा और कावेरी नदियाँ हैं। निजाम सागर झील तेलंगाना, नागार्जुन सागर और कोलेरू झील आंध्र प्रदेश में, कृष्णराज सागर झील और लिंगामक्की झील कर्नाटक में, पुलिकट झील तमिलनाडु में और वेम्बनाड झील केरल में बहती हैं। Bharat के उत्तरी पूर्वी भाग की कुछ मुख्य नदियाँ दिहांग, लोहित और ब्रह्मपुत्र हैं। पृष्ठ संख्या 21। हिमालय की नदियाँ। सिंधु, गंगा तथा ब्रह्मपुत्र हिमालय से निकलने वाली प्रमुख नदियाँ हैं। ये नदियाँ लंबी हैं तथा अनेक महत्वपूर्ण एवं बड़ी सहायक नदियाँ इनमें आकर मिलती हैं। किसी नदी तथा उसकी सहायक नदियों को नदी तंत्र कहा जाता है। सिंधु नदी तंत्र। सिंधु नदी का उद्गम मानसरोवर झील के निकट तिब्बत में है। पश्चिम की ओर बहती हुई ये नदी Bharat में जम्मू कश्मीर के लद्दाख जिले से प्रवेश करती है। इस भाग में ये एक बहुत ही सुंदर दर्शनीय गॉर्ज का निर्माण करती हैं। इस क्षेत्र में बहुत सी सहायक नदियाँ हैं, जैसे जास्कर, नुब्रा, श्योक और हुंजा इस नदी में मिलती हैं। सिंधु नदी बलूचिस्तान तथा गिलगित से बहते हुए अटक में पर्वतीय क्षेत्र से बाहर निकलती है। सतलुज, व्यास, रावी, चिनाब तथा झेलम आपस में मिलकर पाकिस्तान में मिठानकोट के पास सिंधु नदी में मिल जाती हैं। इसके बाद ये नदी दक्षिण की तरफ बहती है और अंत में कराची से पूर्व की ओर अरब सागर में मिल जाती है। सिंधु नदी के मैदान का ढाल बहुत धीमा है। सिंधु द्रोणी का एक तिहाई से कुछ अधिक भाग Bharat के जम्मू कश्मीर, हिमाचल तथा पंजाब में तथा शेष भाग पाकिस्तान में स्थित है। 2900 किलोमीटर लंबी सिंधु नदी विश्व की लंबी नदियों में से एक है।
क्या आप जानते हैं सिंधु जल समझौता संधि के अनुच्छेदों 1960 के अनुसार Bharat इस नदी प्रक्रम के संपूर्ण जल का केवल 20 प्रतिशत जल उपयोग कर सकता है। इस जल का उपयोग हम पंजाब, हरियाणा एवं राजस्थान के दक्षिण पश्चिम भागों में सिंचाई के लिए करते हैं। गंगा नदी तंत्र। गंगा की मुख्य धारा भागीरथी गंगोत्री हिमानी से निकलती है तथा अलकनंदा उत्तराखंड के देवप्रयाग में इससे मिलती है। हरिद्वार के पास गंगा पर्वतीय भाग को छोड़कर मैदानी भाग में प्रवेश करती है। चित्र संख्या 3.5 में देवप्रयाग में भागीरथी एवं अलकनंदा के संगम को दिखाया गया है। हिमालय से निकलने वाली बहुत सी नदियाँ आकर गंगा में मिलती हैं। इनमें से कुछ प्रमुख नदियाँ हैं यमुना, घाघरा, गंडक तथा कोसी। यमुना नदी हिमालय के यमुनोत्री हिमानी से निकलती है। ये गंगा के दाहिने किनारे के समानांतर बहती है तथा इलाहाबाद में गंगा में मिल जाती है। घाघरा, गंडक तथा कोसी नेपाल हिमालय से निकलती हैं। इनके कारण प्रत्येक वर्ष उत्तरी मैदान के कुछ हिस्सों में बाढ़ आती है, जिससे बड़े पैमाने पर जान माल का नुकसान होता है। लेकिन ये वे नदियाँ हैं जो मिट्टी को उपजाऊपन प्रदान कर कृषि योग्य भूमि बना देती हैं। प्रायद्वीपीय उच्च भूमि से आने वाली मुख्य सहायक नदियाँ चंबल, बेतवा तथा सोन हैं। ये अर्धशुष्क क्षेत्रों से निकलती हैं। इनकी लंबाई कम तथा इनमें पानी की मात्रा भी कम होती है। ज्ञात कीजिए कि ये नदियाँ कैसे तथा कहाँ गंगा में मिलती हैं। बाएँ तथा दाहिने किनारे की सहायक नदियों के जल से परिपूर्ण होकर गंगा पूर्व दिशा में पश्चिम बंगाल के फरक्का तक बहती है। ये गंगा डेल्टा का सबसे उत्तरी बिंदु है। यहाँ नदी दो भागों में बट जाती है, भागीरथी, हुगली, जो इसकी एक वितरिका है, दक्षिण की तरफ बहती है तथा डेल्टा के मैदान से होते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। मुख्य धारा दक्षिण की ओर बहती हुई बांग्लादेश में प्रवेश करती है एवं ब्रह्मपुत्र नदी इससे आकर मिल जाती है। अंतिम चरण में गंगा और ब्रह्मपुत्र समुद्र में विलीन होने से पहले मेघना के नाम से जानी जाती हैं। गंगा एवं ब्रह्मपुत्र के जल वाली ये वृहद नदी बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इन नदियों के द्वारा बनाए गए डेल्टा को सुंदरवन डेल्टा के नाम से जाना जाता है। क्या आप जानते हैं सुंदरवन डेल्टा का नाम वहां पाए जाने वाले सुंदरी पादप से लिया गया है।
सुंदरवन डेल्टा विश्व का सबसे बड़ा एवं तेज़ी से वृद्धि करने वाला डेल्टा है। यहाँ रॉयल बंगाल टाइगर भी पाए जाते हैं। गंगा की लंबाई 2500 किलोमीटर से अधिक है। चित्र संख्या 3.4 में गंगा नदी के Apvaah तंत्र को दिखाया गया है। अंबाला नगर सिंधु तथा गंगा नदी तंत्रों के बीच जल विभाजक पर स्थित है। अंबाला से सुंदरवन तक मैदान की लंबाई लगभग 1800 किलोमीटर है, परंतु इसके ढाल में गिरावट मुश्किल से 300 मीटर है। दूसरे शब्दों में प्रति छह किलोमीटर की दूरी पर ढाल में गिरावट केवल एक मीटर है, इसलिए इन नदियों में अनेक बड़े-बड़े विसर्प बन जाते हैं। पृष्ठ संख्या 22 ब्रह्मपुत्र नदी तंत्र। ब्रह्मपुत्र नदी तिब्बत की मानसरोवर झील के पूर्व तथा सिंधु एवं सतलुज के स्रोतों के काफ़ी नज़दीक से निकलती है। इसकी लंबाई सिंधु से कुछ अधिक है, परंतु इसका अधिकतर मार्ग Bharat से बाहर स्थित है। ये हिमालय के समानांतर पूर्व की ओर बहती है। नामचा बारवा शिखर, जिसकी ऊंचाई सात हज़ार सात सौ सत्तावन मीटर है, उसके पास पहुंचकर ये अंग्रेज़ी के यू अक्षर जैसा मोड़ बनाकर Bharat के अरुणाचल प्रदेश में गॉर्ज के माध्यम से प्रवेश करती है। यहाँ इसे दिहांग के नाम से जाना जाता है तथा दिबांग, लोहित, केनुला एवं दूसरी सहायक नदियाँ इसमें मिलकर असम में ब्रह्मपुत्र का निर्माण करती हैं। क्या आप जानते हैं ब्रह्मपुत्र को तिब्बत में सांगपो एवं बांग्लादेश में जमुना कहा जाता है। तिब्बत एक शीत एवं शुष्क क्षेत्र है, अतः यहाँ इस नदी में जल एवं सिल्ट की मात्रा बहुत कम होती है। Bharat में ये उच्च वर्षा वाले क्षेत्र से होकर गुजरती है। यहाँ नदी में जल एवं सिल्ट की मात्रा बढ़ जाती है। असम में ब्रह्मपुत्र अनेक धाराओं में बहकर एक गुम्फित नदी के रूप में बहती है तथा बहुत से नदीय द्वीपों का निर्माण करती है। क्या आपको ब्रह्मपुत्र के द्वारा बनाए गए विश्व के सबसे बड़े नदीय द्वीप का नाम याद है? प्रत्येक वर्ष वर्षा ऋतु में ये नदी अपने किनारों से ऊपर बहने लगती है एवं बाढ़ के द्वारा असम तथा बांग्लादेश में बहुत अधिक क्षति पहुंचाती है। उत्तर Bharat की अन्य नदियों के विपरीत ब्रह्मपुत्र नदी में सिल्ट निक्षेपण की मात्रा बहुत अधिक होती है। इसके कारण नदी की सतह बढ़ जाती है और ये बार-बार अपनी धारा के मार्ग में परिवर्तन लाती है। पृष्ठ संख्या तेईस, प्रायद्वीपीय नदियाँ।
प्रायद्वीपीय Bharat में मुख्य जल विभाजक का निर्माण पश्चिमी घाट द्वारा होता है, जो पश्चिमी तट के निकट उत्तर से दक्षिण की ओर स्थित है। प्रायद्वीपीय भाग की अधिकतर मुख्य नदियाँ जैसे महानदी, गोदावरी, कृष्णा एवं कावेरी पूर्व की ओर बहती हैं तथा बंगाल की खाड़ी में गिरती हैं। ये नदियाँ अपने मुहाने पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। पश्चिमी घाट से पश्चिम में बहने वाली अनेक छोटी धाराएँ हैं। नर्मदा एवं तापी दो ही बड़ी नदियाँ हैं जो कि पश्चिम की तरफ़ बहती हैं और ज्वार नदमुख का निर्माण करती हैं। प्रायद्वीपीय नदियों की Apvaah द्रोणियाँ आकार में अपेक्षाकृत छोटी हैं। नर्मदा द्रोणी। नर्मदा का उद्गम मध्य प्रदेश में अमरकंटक पहाड़ी के निकट है। ये पश्चिम की ओर एक भ्रंश घाटी में बहती है। समुद्र तक पहुँचने के क्रम में ये नदी बहुत से दर्शनीय स्थलों का निर्माण करती है। जबलपुर के निकट संगमरमर के शैलों में ये नदी गहरे गौर से बहती है तथा जहाँ ये नदी तीव्र ढाल से गिरती है, वहाँ धुआंधार प्रपात का निर्माण करती है। नर्मदा की सभी सहायक नदियाँ बहुत छोटी हैं। इनमें से अधिकतर समकोण पर मुख्य धारा से मिलती हैं। नर्मदा द्रोणी मध्य प्रदेश तथा गुजरात के कुछ भागों में विस्तृत है। तापी द्रोणी। तापी का उद्गम मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले में सतपुड़ा की श्रृंखलाओं में है। ये भी नर्मदा के समानांतर एक भ्रंश घाटी में बहती है, लेकिन इसकी लंबाई बहुत कम है। इसकी द्रोणी मध्य प्रदेश, गुजरात तथा महाराष्ट्र राज्य में है। अरब सागर तथा पश्चिमी घाट के बीच का तटीय मैदान बहुत अधिक संकीर्ण है, इसलिए तटीय नदियों की लंबाई बहुत कम है। पश्चिम की ओर बहने वाली मुख्य नदियाँ साबरमती, माही, भारतपुझा तथा पेरियार हैं। उन राज्यों के नाम बताइए जहाँ ये नदियाँ बहती हैं। गोदावरी द्रोणी। गोदावरी सबसे बड़ी प्रायद्वीपीय नदी है। ये महाराष्ट्र के नासिक ज़िले में पश्चिम घाट की ढालों से निकलती है। इसकी लंबाई लगभग 1500 किलोमीटर है। ये बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। प्रायद्वीपीय नदियों में इसका Apvaah तंत्र सबसे बड़ा है। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र, नदी द्रोणी का 50 प्रतिशत भाग मध्य प्रदेश, ओडिशा तथा आंध्र प्रदेश में स्थित है।
गोदावरी में अनेक सहायक नदियाँ मिलती हैं, जैसे पूर्णा, वर्धा, प्राणहिता, मांजरा, वेनगंगा तथा पेनगंगा। इनमें से अंतिम तीनों सहायक नदियाँ बहुत बड़ी हैं। बड़े आकार और विस्तार के कारण इसे दक्षिण गंगा के नाम से भी जाना जाता है। महानदी द्रोणी। महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ की उच्च भूमि से है तथा ये ओडिशा से बहते हुए बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इस नदी की लंबाई 860 किलोमीटर है। इसकी Apvaah द्रोणी महाराष्ट्र, छत्तीसगढ़, झारखंड और ओडिशा में है। कृष्णा द्रोणी। महाराष्ट्र के पश्चिमी घाट में महाबलेश्वर के निकट एक स्रोत से निकलकर कृष्णा लगभग 1400 किलोमीटर बहकर बंगाल की खाड़ी में गिरती है। तुंगभद्रा, कोयना, घाटप्रभा, मुसी तथा भीमा इसकी कुछ सहायक नदियाँ हैं। इसकी द्रोणी महाराष्ट्र, कर्नाटक तथा आंध्र प्रदेश में फैली हैं। कावेरी द्रोणी। कावेरी पश्चिमी घाट के ब्रह्मगिरी श्रृंखला से निकलती है तथा तमिलनाडु में कुडलूर के दक्षिण में बंगाल की खाड़ी में मिल जाती है। इसकी लंबाई 760 किलोमीटर है। इसकी प्रमुख सहायक नदियाँ अमरावती, भवानी, हेमावती तथा काबिनी हैं। इसकी द्रोणी तमिलनाडु, केरल तथा कर्नाटक में विस्तृत हैं। क्या आप जानते हैं Bharat में दूसरा सबसे बड़ा जलप्रपात कावेरी नदी बनाती है। इसे शिवसुंदरम के नाम से जाना जाता है। प्रपात द्वारा उत्पादित विद्युत मैसूर, बंगलौर तथा कोलार स्वर्ण क्षेत्र को प्रदान की जाती है। ज्ञात कीजिए Bharat का सबसे बड़ा जलप्रपात कौन सा है? इन बड़ी नदियों के अतिरिक्त कुछ छोटी नदियाँ हैं जो पूर्व की तरफ़ बहती हैं। दामोदर, ब्राह्मणी, वैतरणी तथा सुवर्ण रेखा कुछ महत्वपूर्ण उदाहरण हैं। अपने एटलस में इनकी स्थिति ज्ञात कीजिए। क्या आप जानते हैं पृथ्वी के धरातल का लगभग इकहत्तर प्रतिशत भाग जल से ढका है, लेकिन इसका सत्तानवे प्रतिशत जल लवणीय है। केवल तीन प्रतिशत जल ही स्वच्छ जल के रूप में उपलब्ध है, जिसका तीन चौथाई भाग हिमानी के रूप में है। पृष्ठ संख्या 24। झीलें। कश्मीर घाटी तथा प्रसिद्ध डल झील, नाव वाले घरों तथा शिकारा से तो आप परिचित ही होंगे, जो प्रत्येक वर्ष हजारों पर्यटकों को आकर्षित करते हैं।
इसी प्रकार आप अन्य झील वाले स्थानों पर भी गए होंगे तथा वहाँ नौकायान, तैराकी एवं अन्य जलीय खेलों का आनंद लिया होगा। कल्पना कीजिए कि अगर कश्मीर, नैनीताल एवं दूसरे पर्यटन स्थलों पर झीलें नहीं होती, तब क्या वे उतना ही आकर्षित करते जितना कि आज करते हैं? क्या आपने कभी ये जानने की कोशिश की है कि इन पर्यटकों को आकर्षित करने के लिए किसी स्थान पर झीलों का क्या महत्व है? पर्यटकों के आकर्षण के अतिरिक्त मानव के लिए अन्य कारणों से भी झीलों का महत्व है। पृथ्वी की सतह के गर्त वाले भागों में जहाँ जल जमा हो जाता है, उसे झील कहते हैं। क्या आप जानते हैं बड़े आकार वाली झीलों को समुद्र कहा जाता है, जैसे कैस्पियन, मृत तथा अरल सागर। Bharat में भी बहुत सी झीलें हैं। ये एक दूसरे से आकार तथा अन्य लक्षणों में भिन्न हैं। अधिकतर झीलें स्थायी होती हैं तथा कुछ में केवल वर्षा ऋतु में ही पानी होता है, जैसे अंतर्देशीय Apvaah वाले अर्धशुष्क क्षेत्रों की द्रोणी वाली झीलें। यहाँ कुछ ऐसी झीलें हैं जिनका निर्माण हिमानियों एवं बर्फ चादर की क्रिया के फलस्वरूप हुआ है, जबकि कुछ अन्य झीलों का निर्माण वायु, नदियों एवं मानवीय क्रियाकलापों के कारण हुआ है। एक विसर्प नदी बाढ़ वाले क्षेत्रों में कटकर गोखुर झील का निर्माण करती हैं। स्पिट तथा बार रोधिका तटीय क्षेत्रों में लेगून का निर्माण करते हैं, जैसे चिल्का झील, पुलिकट झील तथा कोलेरू झील। अंतर्देशीय भागों वाली झीलें कभी-कभी मौसमी होती हैं। उदाहरण के लिए राजस्थान की सांभर झील, जो एक लवण जल वाली झील है। इसके जल का उपयोग नमक के निर्माण के लिए किया जाता है। मीठे पानी की अधिकांश झीलें हिमालय क्षेत्र में हैं। ये मुख्यतः हिमानी द्वारा बनी हैं। दूसरे शब्दों में ये तब बनी जब हिमानियों ने या कोई द्रोणी गहरी बनाई जो बाद में हिम पिघलने से भर गई, या किसी क्षेत्र में शिलाओं अथवा मिट्टी से हिमानी मार्ग बंध गए। इसके विपरीत जम्मू तथा कश्मीर की वूलर झील भूगर्भीय क्रियाओं से बनी है। ये Bharat की सबसे बड़ी मीठे पानी वाली प्राकृतिक झील है। डल झील, भीमताल, नैनीताल, लोकताक तथा बड़ा पानी कुछ अन्य महत्वपूर्ण मीठे पानी की झीलें हैं। चित्र 3.6 में लोकताक झील को दिखाया गया है। इसके अतिरिक्त जल विद्युत उत्पादन के लिए नदियों पर बाँध बनाने से भी झील का निर्माण हो जाता है, जैसे गुरु गोविंद सागर, जिसका निर्माण भाखड़ा नांगल परियोजना से हुआ है। क्रियाकलाप एटलस की सहायता से प्राकृतिक तथा मानव निर्मित झीलों की सूची तैयार कीजिए।
झीलें मानव के लिए अत्यधिक लाभदायक होती हैं। एक झील नदी के बहाव को सुचारू बनाने में सहायक होती है। अत्यधिक वर्षा के समय ये बाढ़ को रोकती है तथा सूखे के मौसम में ये पानी के बहाव को संतुलित करने में सहायता करती है। झीलों का प्रयोग जल विद्युत उत्पन्न करने में भी किया जा सकता है। ये आसपास के क्षेत्रों की जलवायु को सामान्य बनाती हैं। जलीय पारितंत्र को संतुलित रखती हैं। झीलों की प्राकृतिक सुंदरता व पर्यटन को बढ़ाती हैं तथा हमें मनोरंजन प्रदान करती हैं। पृष्ठ संख्या 25। नदियों का अर्थव्यवस्था में महत्व। संपूर्ण मानव इतिहास में नदियों का अत्यधिक महत्व रहा है। नदियों का जल मूल प्राकृतिक संसाधन है तथा अनेक मानवीय क्रियाकलापों के लिए अनिवार्य है। यही कारण है कि नदियों के तट ने प्राचीन काल से ही अधिवासियों को अपनी ओर आकर्षित किया है। ये गाँव अब बड़े शहरों में परिवर्तित हो चुके हैं। अपने राज्य के उन शहरों की एक सूची तैयार कीजिए जो नदी के किनारे स्थित हैं। किंतु Bharat जैसे देश के लिए जहाँ अधिकांश जनसंख्या जीविका के लिए कृषि पर निर्भर है, वहाँ सिंचाई, नौ संचालन, जल विद्युत निर्माण में नदियों का महत्व बहुत अधिक है। नदी प्रदूषण। नदी जल की घरेलू, औद्योगिक एवं कृषि में बढ़ती मांग के कारण इसकी गुणवत्ता प्रभावित हुई है। इसके परिणाम स्वरूप नदियों से अधिक जल की निकासी होती है तथा इनका आयतन घटता जाता है। दूसरी ओर उद्योगों का प्रदूषण तथा अपरिष्कृत कचरे नदी में मिलते रहते हैं। ये केवल जल की गुणवत्ता को ही नहीं, बल्कि नदी के स्वतः स्वच्छीकरण की क्षमता को भी प्रभावित करता है। उदाहरण के लिए दिए गए समुचित जल प्रवाह में गंगा का जल लगभग 20 किलोमीटर क्षेत्र में फैले बड़े शहरों की गंदगी को तनु करके समाहित कर सकता है, लेकिन लगातार बढ़ते हुए औद्योगिकरण एवं शहरीकरण के कारण ऐसा संभव नहीं हो पाता तथा अनेक नदियों में प्रदूषण का स्तर बढ़ता जा रहा है। नदियों में बढ़ते प्रदूषण के कारण इनको स्वच्छ बनाने के लिए अनेक कार्य योजनाएँ लागू की गई हैं। क्या आपने कभी ऐसी कार्य योजनाओं के बारे में सुना है? नदी के प्रदूषित जल से हमारा स्वास्थ्य किस प्रकार प्रभावित होता है? बिना स्वच्छ जल का मानव जीवन, इस विषय पर विचार करें तथा अपनी कक्षा में एक वाद विवाद प्रतियोगिता का आयोजन करें। राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना एनआरसीपी बी। गंगा कार्य योजना के क्रियाकलापों का पहला चरण उन्नीस में आरंभ किया गया एवं इसे 31 मार्च 2000 को बंद किया गया था। राष्ट्रीय नदी संरक्षण प्राधिकरण की कार्यकारी समिति ने गंगा कार्य योजना के प्रथम चरण की प्रगति की समीक्षा की तथा गंगा कार्य योजना के प्रथम चरण से प्राप्त अनुभवों के आधार पर आवश्यक सुझाव दिए। इस कार्य योजना को देश की प्रमुख प्रदूषित नदियों में राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत लागू किया गया है। गंगा कार्य योजना के दूसरे चरण को राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना के अंतर्गत शामिल कर लिया गया है। विस्तृत राष्ट्रीय नदी संरक्षण योजना में अब 16 राज्यों की 27 नदियों के किनारे बसे एक सौ बावन शहर शामिल हैं। इस कार्य योजना के तहत सत्तावन जिलों में प्रदूषण को कम करने के लिए कार्य किया जा रहा है। प्रदूषण को कम करने वाली कुल 215 योजनाओं को स्वीकृति दी गई है। अभी तक उनहत्तर योजनाएँ इस कार्य योजना के तहत पूरी हो चुकी हैं। इसके अंतर्गत लाखों लीटर प्रदूषित जल को रोककर उसकी दिशा में परिवर्तन करके परिष्करण का लक्ष्य रखा गया है। पृष्ठ संख्या 26। अभ्यास। प्रश्न एक, दिए गए चार विकल्पों में से सही विकल्प चुनिए। एक, इनमें से कौन सा वृक्ष की शाखाओं के समान Apvaah प्रतिरूप प्रणाली को दर्शाता है? क, अरीय, ख, केंद्राभिमुख, ग, द्रुमाकृतिक और घ, जालीनुमा। दो, वूलर झील इनमें से किस राज्य में स्थित है? क, राजस्थान, ख, पंजाब, ग, उत्तर प्रदेश, घ, जम्मू कश्मीर। तीन, नर्मदा नदी का उद्गम कहाँ से है? क, सतपुड़ा, ख, अमरकंटक, ग, ब्रह्मगिरी, घ, पश्चिमी घाट के ढाल। चार, इनमें से कौन सी लवणीय जल वाली झील है? क, सांभर, ख, वूलर, ग, डल, घ, गोविंद सागर। पाँच, इनमें से कौन सी नदी प्रायद्वीपीय Bharat की सबसे बड़ी नदी है? क, नर्मदा, ख, गोदावरी, ग, कृष्णा, घ, महानदी। छः, इन नदियों में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? क, महानदी, ख, कृष्णा, ग, तुंगभद्रा, घ, तापी। प्रश्न संख्या दो, इन प्रश्नों के उत्तर संक्षेप में दीजिए। एक, जल विभाजक का क्या कार्य है? एक उदाहरण दीजिए। दो, Bharat में सबसे विशाल नदी द्रोणी कौन सी है? तीन, सिंधु एवं गंगा नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? चार, गंगा की दो मुख्य धाराओं के नाम लिखिए। ये कहाँ पर एक दूसरे से मिलकर गंगा नदी का निर्माण करती हैं? पाँच, लंबी धारा होने के बावजूद तिब्बत के क्षेत्रों में ब्रह्मपुत्र में कम सिल्ट क्यों है? छः, कौन सी दो प्रायद्वीपीय नदियाँ गर्त से होकर बहती हैं? समुद्र में प्रवेश करने से पहले वे किस प्रकार की आकृतियों का निर्माण करती हैं? सात, नदियों तथा झीलों के कुछ आर्थिक महत्व को बताएँ। प्रश्न संख्या तीन, दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। एक, यहाँ Bharat की कुछ झीलों के नाम हम बता रहे हैं, इन्हें प्राकृतिक तथा मानव निर्मित वर्गों में बांटिए। क वूलर, ख डल, ग नैनीताल, घ भीमताल, ण गोविंद सागर, च लोकताक, छ बारापानी, ज चिल्का, झ सांभर, य राणा प्रताप सागर, ट निजाम सागर, ठ पुलिकट, ड नागार्जुन सागर, ढ हीराकुंड। प्रश्न संख्या चार, हिमालय तथा प्रायद्वीपीय नदियों के मुख्य अंतरों को स्पष्ट कीजिए। प्रश्न संख्या पाँच, प्रायद्वीपीय पठार के पूर्व एवं पश्चिम की ओर बहने वाली नदियों की तुलना कीजिए। प्रश्न संख्या छः, किसी देश की अर्थव्यवस्था के लिए नदियाँ महत्वपूर्ण क्यों हैं? मानचित्र कौशल। एक, Bharat के मानचित्र पर बताई जाने वाली नदियों को चिन्हित कीजिए और उनके नाम लिखिए। गंगा, सतलुज, दामोदर, कृष्णा, नर्मदा, तापी, महानदी, दिहांग। दो, Bharat के रेखा मानचित्र पर बताई जाने वाली झीलों को चिन्हित कीजिए और उनके नाम लिखिए। चिल्का, सांभर, वूलर, पुलिकट तथा कोलेरू। पृष्ठ संख्या 27। क्रियाकलाप। यहाँ दी गई वर्ग पहेली को हल करें।
नोट, पहेली के उत्तर अंग्रेज़ी के शब्दों में हैं। बाएँ से दाएँ। एक, नागार्जुन सागर नदी परियोजना किस नदी पर है? दो, Bharat की सबसे लंबी नदी। तीन, व्यास कुंड से उत्पन्न होने वाली नदी। चार, मध्य प्रदेश के बैतूल ज़िले से उत्पन्न होकर पश्चिम की ओर बहने वाली नदी। पाँच, पश्चिम बंगाल का शोक के नाम से जाने जाने वाली नदी। छः, किस नदी से इंदिरा गांधी नहर निकाली गई है? सात, रोहतांग दर्रा के पास किस नदी का स्रोत है? आठ, प्रायद्वीपीय Bharat की सबसे लंबी नदी। ऊपर से नीचे। नौ, सिंधु नदी की सहायक नदी जिसका उद्गम हिमाचल प्रदेश में है। दस, भ्रंश Apvaah होकर अरब सागर में मिलने वाली नदी। ग्यारह, दक्षिण भारतीय नदी जो ग्रीष्म तथा शीत ऋतु दोनों में वर्षा का जल प्राप्त करती है। बारह, लद्दाख, गिलगित तथा पाकिस्तान से बहने वाली नदी। तेरह, भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी। चौदह, पाकिस्तान में चिनाब से मिलने वाली नदी। पंद्रह, यमुनोत्री हिमानी से निकलने वाली नदी। अभी आप सुन रहे थे अध्याय तीन, Apvaah.
प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.